हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है WisdomHub Study पर। आप लोगों के लिए मैं लेकर के आया हूँ मध्य प्रदेश करंट अफेयर का एक सीरीज़, जो कि मध्य प्रदेश का जो नोटिफिकेशन आया हुआ है MPPSC 2019 का, उसके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। मैं इसके माध्यम से जनवरी 2019 से लेकर के दिसंबर 2019 तक के जो भी करंट अफेयर रहेंगे राज्य के, वो मैं कवर करूँगा। इसमें monthly wise current affair cover किया जाएगा, मतलब जनवरी से लेकर के दिसंबर तक इसमें प्रत्येक महीने के टॉप पचास क्वेश्चन कवर किए जाएंगे, जो कि MPPSC के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण रहेंगे। और इसमें जो सारे प्रश्न रहेंगे वो बस राज्य सरकार के, मतलब राज्य के करंट अफेयर रहेंगे, जो कि वन लाइनर फॉर्म में रहेंगे। उसमें एक प्रश्न पूछा जाएगा, उसका जवाब रहेगा और उसके कुछ डिस्क्रिप्शन रहेंगे, जो कि आपको बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। इस प्रकार से कुल मिलाकर के छह सौ क्वेश्चन का आपके पास संग्रह हो जाएगा। आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को बार बार इस वीडियो को सुनना है, इसकी स्पीड बढ़ाइए और बार बार सुनते रहिए, आपको सारे सवाल के जवाब याद हो जाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा करंट अफेयर का ये सीरीज़। दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं नवंबर महीने का करंट अफेयर। आप लोगों से मैं कहना चाहूँगा कि यदि आप लोगों ने जनवरी से लेकर के अक्टूबर तक के करंट अफेयर नहीं देखे हैं तो आप देख लीजिए। मैंने हर महीने में तकरीबन 50 क्वेश्चंस मैंने डिज़ाइन किए हैं और ये सारे जो डेटा और फैक्ट लिए गए हैं वो सभी गवर्नमेंट के ऑथेंटिकेट सोर्सेज से लिए गए हैं, जैसे कि M P info dot O R G से लिया हुआ है, फिर मध्य प्रदेश संदेश करके एक पत्रिका प्रकाशित हो रही है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, उससे लिया गया है, और फिर रोजगार निर्माण है उससे डेटा लिया गया है। तो मतलब सारी की सारी ऑथेंटिकेट इन्फॉर्मेशन है जो कि आप कलेक्ट करना चाहेंगे तो आपको बहुत समय लगेगा। तो आप लोगों से मैं यही कहूँगा कि ये जो वीडियो है इसकी स्पीड बढ़ाइए, आप यूट्यूब के टूल बॉक्स में जा कर के और बार बार सुनिए। आपको अच्छे से इसको याद करना है, ना कि इसको लिखने में अपना समय व्यतीत करना है, क्योंकि आप लोगों के बराबर मैंने मेहनत कर लिया है, तो इसलिए मैं आपको ये सारी प्रोवाइड कराने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, अनुभूति कार्यक्रम का लोगो डिज़ाइन करने के लिए प्रतियोगिता रखा गया था, तो इस प्रतियोगिता के विजेता कौन हैं? इस प्रतियोगिता के विजेता श्री बंशीलाल केतकी हैं। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर स्पष्ट करा देना चाहता हूँ कि जितने भी आप लोग देखते होंगे प्रोग्राम्स के, स्कीम के, योजनाओं के लिए लोगो बनाया जाता है, तो वो लोगो बनाने के लिए प्रतियोगिता रखी जाती है और ये प्रतियोगिता केंद्र सरकार अपने तरफ से रखती है, राज्य सरकार के जो स्कीम्स होते हैं राज्य सरकार अपने तरफ से रखती है। और इसमें जो विजेता होता है उसको बाकायदा यहाँ पर पारितोषिक भी दिया जाता है, मतलब इनाम स्वरूप उसे सर्टिफिकेट और पैसे भी दिए जाते हैं। जैसे कि यदि कोई गवर्नमेंट स्कीम है, यदि उसके लिए लोगो डिज़ाइन करने में आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, यदि आप अच्छे लोगो डिज़ाइन करते हैं तो उसके लिए क्या करना होता है, आपने देखा होगा कि माई माई गवर्नमेंट करके एक एप्लीकेशन आता है। इस माई गवर्नमेंट एप्लीकेशन पे जब आप जाएंगे तो वहाँ पर बहुत सारे लोगो डिज़ाइन करने के ऑप्शन होते हैं, वहाँ पर जा कर के आप लोगो डिज़ाइन कर सकते हैं। एंड अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में अगर आप करना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, एम पी माई गवर्नमेंट करके एक एप्लीकेशन या वेबसाइट होता है। यहाँ पर मध्य प्रदेश प्रशासन के जितने भी स्कीम्स होते हैं उसके लिए मध्य प्रदेश सरकार ने यहाँ सरकार यहाँ पर आप लोगों को इनवाइट करती है कि आप लोगो बनाइए। तो उसी लोगों के इनवाइट करते करते समय आपको लोगो डिज़ाइन करना होता है और लोगो डिज़ाइन करके वहाँ पे उसकी जो सॉफ्ट कॉपी है उसको अपलोड किया जाता है। उसी के आधार पर जब सिलेक्शन की कमेटी बैठती है, सिलेक्शन कमेटी आपका सिलेक्शन करती है, जिसका लोगो उन्हें पसंद आता है उसको फिर बाकायदा सर्टिफिकेट दिया जाता है और उनको इनाम स्वरूप जो राशि निर्धारित की गई होती है पहले से वो राशि दी जाती है। फिर वो लोगो जो होता है वो सभी गवर्नमेंट स्कीम में जो वो स्कीम जहाँ पे भी उसको इम्प्लाई करना होता है वो हर जगह आपका लोगो दिखाई देता है। तो इस प्रकार गवर्नमेंट लोगो बनाने के लिए कार्यक्रम चलाती है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं यहाँ पर कि इंदौर में मेट्रो के साथ रैपिड रेल और इलेक्ट्रॉनिक बसों को चलाने के लिए योजना बनाई गई है। इस योजना में किन शहरों को में को शामिल किया गया है इसमें? तो इस योजना के तहत इंदौर, उज्जैन, देवास और पीथमपुर ये चार शहरों को शामिल किया गया है। इन चार शहरों में कुल 350 बसों को संचालित किया जाएगा। तीसरा प्रश्न, मध्य प्रदेश में गुप्तकालीन शिव मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये भूमरा में स्थित है। और गुप्तकालीन समय को ही भारतीय इतिहास का स्वर्णकाल कहा जाता है ऐसे मंदिरों के रूप में, क्योंकि इसी समय अच्छे भवनों का निर्माण होना शुरू हो गया था। चौथा प्रश्न है कि मध्य प्रदेश शासन द्वारा बस बच्चों को शोषण का शिकार होने से बचाने के लिए शिकायत बॉक्स स्टार्ट किया गया है, उसका नाम क्या है? तो बच्चों को शोषण से बचाने के लिए ई बॉक्स एक स्कीम मतलब एक शिकायत बॉक्स लॉन्च किया गया है, जिसके माध्यम से अगर कोई शिकायत करना होता है तो आप यहाँ पर जाकर के ई बॉक्स में वेबसाइट पे जाएंगे और वहाँ पर शिकायत दर्ज करा सकते हैं। पांचवा प्रश्न यहाँ पर कि माँ बीस पूरा बीस भुजा देवी मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है, जो चर्चा में रही थी हाल फिलहाल में? तो ये बजरंगगढ़ में स्थित है, ये गुना जिले में स्थित है। तो सत छठवां प्रश्न है कि बाघ को आधिकारिक रूप से भारत का राष्ट्रीय पशु कब घोषित किया गया था? तो भाग बाघ को मतलब टाइगर को आधिकारिक रूप से 18 नवंबर 1973 को ऐसे आधिकारिक रूप से ऑफिशियल नेशनल टाई नेशनल एनिमल के रूप में घोषित किया गया था। और जो 2018 की रिपोर्ट आई है उसके आधार पर मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा टाइगर हैं। चलिए आप इसका मुझे नंबर बताइए, एग्जैक्ट नंबर कितना मध्य प्रदेश में टाइगर हैं। सातवां प्रश्न है कि प्लास्टिक की बोतलों के ढक्कन में महात्मा गांधी की विशालतम तस्वीर 13 से लेकर के 14 नवंबर को देवास के कुशाभाऊ ठाकरे स्टेडियम में तैयार किया गया। इसे किस कलाकार ने बनाया था? इसे आनंद परमार व उनके साथ रहने वाले उनके 12 सहयोगी ने मिलकर के इस पूरे के पूरे जो तस्वीर है इसको डिज़ाइन किया था। आठवां प्रश्न यहाँ पर कि भोपाल की किस लड़की ने सेंट्रल अमेरिका की बालिका सिटीज़ में बालीज सिटी में आयोजित Mrs South Asia beauty pageant का खिताब जीता है? तो ये जीता है अर्पिता वत्स ने। ये भारत के अलावा इसमें किन किन देशों ने पार्टिसिपेट किया था? तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, चीन, भूटान सहित साउथ ईस्ट एशिया मतलब साउथ एशिया के लगभग 40 देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। इसके साथ इन्हें अवार्ड किसने दिया? तो पूजा बत्रा अभिनेत्री हैं जिन्होंने इनको विनिंग क्राउन पहनाया है।
नवा प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के किस शहर में कुछ कुछ युवाओं ने मिलकर के रोटी बैंक की शुरुआत करी है, जो हर रोज़ लगभग 200 लोगों का पेट भरने का काम करते हैं। तो ये भोपाल में स्टार्ट किया गया है और इसको स्टार्ट किसने किया है? तो मोहम्मद यावर खान व उनके कुछ दोस्तों ने मिलकर के भोपाल में स्थित इकबाल मैदान है, वहाँ पर इन्होंने इस तरीके का मतलब अच्छा काम स्टार्ट किया है, कह सकते हैं नेकी का कार्य स्टार्ट किया है। दसवां प्रश्न है यहाँ पर कि वर्ल्ड डायबिटीज़ डे कब मनाया जाता है? तो 14 नवंबर को वर्ल्ड डायबिटीज़ डे मनाया जाता है। और ये क्यों मनाया जाता है? तो यह लोगों में अवेयरनेस को स्प्रेड करने के लिए ये मनाया जाता है कि डायबिटीज़ से क्या-क्या समस्याएं होती हैं, क्यों होता है, इन सारी चीज़ों को बताने के लिए किया जाता है। तो आई थिंक मुझे आप लोगों से उम्मीद होनी चाहिए कि आप लोग बाकायदा डायबिटीज़ को सर्च करें गूगल पर और देखें कि क्या-क्या इसके रीज़न है। और एक बात और बता दूं मैं कि भारत में सबसे ज़्यादा डायबिटीज़ से पीड़ित लोग हैं। ग्यारहवां प्रश्न यहाँ पर कि मध्य प्रदेश में संच मध्य प्रदेश में संचालित पहली ट्रेन जिसमें पायलट प्रोजेक्ट के रूप में मोबाइल लाइब्रेरी, जो ट्रेन में लाइब्रेरी की सुविधा उपलब्ध कराएगा, ट्रेन का नाम क्या है? तो उस ट्रेन का नाम है भोपाल एक्सप्रेस। भोपाल एक्सप्रेस जो कि हबीबगंज या कह सकते हैं कि भोपाल से लेकर के नई दिल्ली तक चलती है, उसमें ये प्रोग्राम स्टार्ट किया जाएगा। इसमें क्या होगा? तो ये भोपाल एक्सप्रेस का जो थर्ड एसी होता है, उस थर्ड एसी में ये सिस्टम, ये मतलब ये इस तरीके की फैसिलिटी स्टार्ट की जाएगी। और इसे स्टार्ट किसने किया है? तो इसे भोपाल डीआरएम ने स्टार्ट किया है। बारहवां प्रश्न है कि ओलंपिक हॉकी टीम में मिडफील्डर के रूप में मध्य प्रदेश के खिलाड़ी विवेक सागर का चयन हुआ है, उनका संबंध मध्य प्रदेश के किस जगह से या ज़िले से है? तो इटारसी के छोटे से गांव जिसका नाम चांदोन है, वहाँ से इनका मतलब ये वहाँ के हैं ये। और इन्होंने ये जो है टोक्यो ओलंपिक जो होगा 2020, इसमें ये खेलेंगे। तेरहवां प्रश्न ये कि मध्य प्रदेश के शिवपुरी ज़िले का यह खिलाड़ी जो बोल नहीं सकता, सुन नहीं सकता, इसका चयन अंडर 19 नेशनल की जो सामान्य टीम है, फुटबॉल टीम, उसमें इसका चयन हुआ है। मतलब ये जो खिलाड़ी खेलेंगे फुटबॉल के, उस 11 खिलाड़ी, उस 11 खिलाड़ी में ये एक ऐसा खिलाड़ी रहेगा जो ना तो बोल सकता है ना सुन सकता है। मतलब एक सामान्य से जो टीम होती है उस टीम में इसका चयन हुआ है। तो इस खिलाड़ी का नाम है मयंक अग्रवाल और ये किस जिले से हैं? तो ये शिवपुरी जिले से हैं, ये भी आपको विशेष रूप से याद रखना है। चौदहवां प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के पर्यटन मित्र के नाम से किसे जाना जाता है? तो मध्य प्रदेश के पर सॉरी पर पर्यटन नहीं, पर्यावरण मित्र के नाम से किसे जाना जाता है? तो हरीश जैसवानी को इस नाम से जाना जाता है और ये ग्वालियर से हैं ये। पंद्रहवां प्रश्न यहाँ पर कि मध्य प्रदेश ने एक सिंगल विंडो वेबसाइट तैयार किया है जहां पर्यावरण से लेकर वन वाइल्ड लाइफ और कोस्टल रेगुलेशन जोन तक की अनुमति मिलेगी। इस मोबाइल का नाम क्या है? तो इस मोबाइल का नाम परिवेश है।
सोलहवां प्रश्न यहाँ पर कि मध्य प्रदेश ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है जिसकी मदद से उपभोक्ता उचित मूल्य की दुकान से संबंधित सभी जानकारी प्राप्त कर सकेंगे? तो M ration Mitra app launch किया है। M ration Mitra Mitra app launch किया है। इसकी मदद से क्या होगा? इसकी मदद से ये होगा कि आप, आपके मतलब जैसे कि आपका राशन कार्ड है उससे संबंधित जो भी जानकारी, कब क्या क्या सामान ली गई थी, उस जगह पर कितनी चीज़ें अवेलेबल हैं, कितने स्टॉक्स में हैं, ये सारी आप जानकारी एकत्रित कर सकते हैं इस एप्लीकेशन के माध्यम से। नाम एक बार और सुन लीजिए, एम राशन मित्रा ऐप। सत्रहवां प्रश्न यहाँ पर कि सोलहवीं मास्टर्स नेशनल तैराकी प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश का प्रतिनिधित्व किस तैराक ने किया था? तो रागिनी श्रीवास्तव ने इनका प्रतिनिधित्व किया था इस खेल में और ये भोपाल की हैं और इनका जो उम्र है वो अड़तालीस वर्षीय है। फिर से याद रखिए, ये भोपाल की हैं, अड़तालीस वर्षीय हैं और सोलहवीं मास्टर्स तैराकी प्रतियोगिता में इन्होंने प्रतिनिधित्व किया था। अट्ठारहवां प्रश्न यहाँ पर कि डीआरडीओ के डेयर टू ड्रीम प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश के किस इंजीनियर को सम्मानित किया गया? तो पीयूष चतुर्वेदी को सम्मानित किया गया। ये मैकेनिकल ब्रांच के हैं और भोपाल से हैं ये। उन्नीसवां प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के भोपाल शहर में प्रतिवर्ष इज्तिमा का आयोजन नवंबर में माह में किया जाता है, इसका पहला संस्करण कब आयोजित किया गया था? तो इसका जो पहला संस्करण है आधिकारिक रूप से 1944 में स्टार्ट किया गया था। ये आपको इसकी जो इन्फॉर्मेशन है आप कई जगह 1938 भी देखेंगे, लेकिन आधिकारिक रूप से बता रहा हूँ मैं कि 1944 में स्टार्ट किया गया था और ये इन्फॉर्मेशन मैंने जो आकाशवाणी का समाचार आता है उसमें मैंने ये सुना था, इसलिए मैं ये फैक्ट आपके सामने रख रहा हूँ। बीसवां प्रश्न है यहाँ पर कि मध्य प्रदेश के शूटिंग खिलाड़ी ने ओलंपिक टोक्यो के लिए दोहा में आयोजित चौदहवीं एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीतकर कोटा दिलाया है। तो ये खिलाड़ी का नाम क्या है? तो ऐश्वर्य प्रताप है, जो कि खरगोन जिले से हैं और ये खरगोन जिले से हैं ये। और इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पर कि इक्कीसवां के राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश के कुल कितने खिलाड़ी मतलब कितने पदक जीता है? तो राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश के ने कुल मिलाकर के दस दस यहाँ पर पदक जीते हैं, जिसमें से पाँच गोल्ड है, दो सिल्वर है और तीन ब्रॉन्ज है। और इस इवेंट का जो आयोजन है वो सात नवंबर को किया गया था। बाईसवां प्रश्न यहाँ पर कि आदित्य रघुवंशी का संबंध किस खेल से है? तो आदित्य रघुवंशी का संबंध ऊंची कूद से है। और अगर ऊंची कूद आपके सामने ऑप्शन नहीं आता है, जैसे लॉन्ग जंप आएगा, लॉन्ग जंप नहीं आता है, यदि एथलेटिक्स भी आता है तो आप एथलेटिक्स लगा सकते हैं, यदि ऊंची कूद हिंदी में या लॉन्ग लॉन्ग जंप नहीं आता है तो, क्योंकि एथलेटिक्स में से बहुत सारे इवेंट होते हैं जो ज्वाइंट होते हैं, मिल करके पूरा गेम बनाता है वो। तेईसवां प्रश्न यहाँ पर कि राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश के किस खिलाड़ी को बालक वर्गों में बेस्ट एथलीट चुना गया है? तो ये सुनील डाबर हैं, जो कि 1500 मीटर वर्ग में ये दौड़ते हैं। और इसके बाद ये उम्र कितनी है इनकी, तो ये अंडर 14 जो वर्ग है उसमें भी ये, मतलब अंडर 14 के वर्ग में ये आते हैं। चौबीसवां प्रश्न यहाँ पर कि शूटिंग खिलाड़ी चिंकी यादव ने 14वीं एशियाई शूटिंग दोहा में जो हुआ था उसमें ओलंपिक 2020 के लिए कोटा प्राप्त किया है। कोटा प्राप्त करना मतलब क्वालिफाई कर लिया है। तो उनका चयन किस वर्ग स्पर्धा में हुआ है? तो उनका जो चयन है वो 25 मीटर स्पोर्ट्स पिस्टल वर्ग में हुआ है, मतलब शूटिंग करती हैं ये, ये भी आपको याद रखना है। पच्चीसवां प्रश्न है कि मनीषा कीर ने खेलो यूथ गेम्स में मध्य प्रदेश के लिए गोल्ड मेडल जीता, उनका संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध शूटिंग से है। छब्बीसवां प्रश्न है यहाँ पर कि 18 नवंबर 2019 को राज्य शिखर अलंकरण का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये भोपाल में किया गया था। सत्ताईसवां प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय साहित्य कार्यक्रम विश्व रंग का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये भोपाल में किया गया था, मिंटो हॉल में, रविंद्रनाथ टैगोर यूनिवर्सिटी के द्वारा। अट्ठाईसवां प्रश्न है यहाँ पर कि मध्य प्रदेश के गवर्नर लालजी टंडन कौन से नंबर के गवर्नर है? तो मध्य प्रदेश के जो गवर्नर है लालजी लालजी टंडन, ये अट्ठाईसवें नंबर के मध्य प्रदेश के गवर्नर है। सत्ताईसवें नंबर के गवर्नर का नाम आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है। मैं हिंट दे देता हूँ, ये एक महिला है और मध्य प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल कौन है ये आप बता सकते हैं तो बताइए, मैं आपको पाँच सेकेंड का समय देता हूँ। चलिए मैं बताता हूँ अब इसका जवाब, आप मैं चेक करूँगा कि किन किन ने जवाब दिया। तो सरला ग्रेवाल जो है मध्य प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल रही हैं। उनतीसवां प्रश्न है कि मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के प्रमुख न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? तो मध्य प्रदेश के जो उच्च न्यायालय है उसका जो कह सकते हैं कि प्रमुख न्यायाधीश है अजय कुमार मित्तल को, जिनका शॉर्टकट यहाँ पर ए के मित्तल होगा, उन्हें नियुक्त किया गया है। तीसवा प्रश्न है कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा संचालित संजीवनी क्लिनिक योजना 2019 मध्य प्रदेश के कितने जिलों में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में संचालित किया गया जा रहा है? तो ये चार जिलों में किया जा रहा है, भोपाल, इंदौर, ग्वालियर और जबलपुर में। इकतीसवां प्रश्न यहाँ पर कि मध्य प्रदेश की अनुसुईया उइके को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो छत्तीसगढ़ की नियुक्त की गई है और ये छत्तीसगढ़ की छठवीं मतलब सिक्स नंबर की गवर्नर है, छिंदवाड़ा जिले की निवासी रही हैं ये, मतलब रही नहीं है, ये अभी भी हैं। बत्तीसवां प्रश्न कि मध्य प्रदेश निजी विश्वविद्यालय विनियम विनियामक आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो सराजपुरी को नियुक्त किया गया है। ये मध्य प्रदेश के पूर्व डीजीपी रहे हैं। तैंतीसवां प्रश्न है कि मध्य प्रदेश का मुख्य सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो आर एस आर मोहंती को मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है। चौंतीसवां प्रश्न है कि भारत के नए सैंतालीसवें प्रमुख न्यायाधीश chief justice of India justice Sharad Arvind Bobde को बनाया गया है। यह मध्य प्रदेश में कब से कब तक मुख्य न्यायाधीश के रूप में रहे हैं? ये देखिए एक फैक्ट है जो कि आप देख सकते हैं, क्योंकि ये न्यूज़ है और मध्य प्रदेश से में भी रहे हैं इसलिए मैंने ये डाला है। तो ये 16 अक्टूबर 2019 से लेकर के सोलह अक्टूबर नहीं, सोलह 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 अक्टूबर 2012 से लेकर के 11 अप्रैल 2013 तक ये मध्य प्रदेश के जो कह सकते हैं कि मुख्य न्यायाधीश रहे हैं ये। तो यहाँ पर आप फैक्ट को यहाँ पर सुधार लीजिएगा, यहाँ पर 2012 है। ओके, अगला प्रश्न यहाँ पर पैंतीसवां कि मध्य प्रदेश के किस शहर को सबसे ज़्यादा दर्शनियों द्वारा देखे जाने के जा, जाने वाला विश्व के धर्म स्थलों की सूची में शामिल किया गया है? तो महाकाल मंदिर जो कि उज्जैन में स्थित है। छत्तीसवां प्रश्न यहाँ पर कि मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश शासन ने के महाधिवक्ता किसे नियुक्त किया गया? तो शशांक शेखर को महाधिवक्ता नियुक्त किया गया है, जो कि सत्रहवें नंबर के हैं। सैंतीसवां, देखिए महाधिवक्ता होता क्या है, जिस प्रकार से केंद्र सरकार में आपने देखा होगा कि वहाँ पर अटॉर्नी जनरल होता है, वो केंद्र सरकार के लिए जो भी मतलब केसेस होते हैं उसको लड़ता है। तो उसी प्रकार राज्य में भी होता है, जो कि राज्य सरकार के जो भी मतलब कह सकते हैं कि लीगल प्रॉब्लम्स होती है जो कोर्ट में जाती हैं, उसको जा कर के वो सरकार की तरफ से उसको लड़ता है। सैंतीसवां प्रश्न यहाँ पर कि बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में सबसे उम्र दराज बाघिन का खिताब हासिल करने वाली बाघिन का मौत हो गया है, तो उनका क्या नाम था? तो उनका नाम, जो बाघिन है उसका नाम टी ट्वेंटी थ्री था, ये भी आपको याद रखना है। थर्टी एट क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष 2019-20 के लिए बजट राशि क्या रखी गई है? तो जो बजट राशि ये बहुत याद रखिए क्योंकि इसके बारे में क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो बजट राशि है वो है दो लाख चौदह हज़ार तीन सौ तिरसठ करोड़, जो कि पिछली बार का जो बजट था वो था एक लाख बासठ बयासी हज़ार बासठ करोड़। तो पिछली बार के बजट से ये अट्ठारह प्रतिशत ज़्यादा है। एक बार और डेटा याद रखिए, सुनिए ये वाला दो लाख चौदह हज़ार तीन सौ तिरसठ करोड़, ये पूछा जा सकता है और हमेशा पूछा भी गया है कई बार एग्जाम में। बजट 2019-20 में राजस्व प्राप्तियों का अनुमान कितना है, मतलब कितने राजस्व आएंगे? तो एक लाख उन्यासी हज़ार तीन सौ चौवन करोड़ रुपए प्राप्ति का ऐसा अनुमान है। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा मध्य प्रदेश सरकार द्वारा सरकार के अफसर गांव-गांव पहुंचकर लोगों की समस्याएं सुनेंगे, इसके लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया है? तो आपकी सरकार आपके द्वार, इस ये अभियान शुरू किया गया है। इकतालीसवां प्रश्न यहाँ पर कि बाघ सर्वे रिपोर्ट 2018 के अनुसार मध्य प्रदेश में बाघों की संख्या कितनी है? तो मध्य प्रदेश में बाघों की संख्या जो है वो 526 है, जो कि पहले राज्य नंबर पर है। और पूरे भारतवर्ष में अगर हम बात करें तो दो हज़ार नौ सौ सड़सठ यहाँ पर बाघ पूरे भारतवर्ष में है। बयालीसवां प्रश्न कि देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय की नई कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर रेणु जैन को यहाँ पर देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय को कुलपति नियुक्त किया गया है। और ये किसका स्थान लेगी? तो ये प्रोफेसर नरेंद्र धाकड़ का ये स्थान लेंगी। और देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय को अभी एक हफ्ते पहले नवंबर में ए प्लस की कैटेगरी में उसे डाला गया है।
तैंतालीसवां प्रश्न है, सरदार सरोवर बांध के पात्र डूब प्रभावित परिवार को नर्मदा घाटी विकास मंत्रालय के द्वारा सहायता राशि प्रदान की गई है, तो उन्हें कितनी रा-, सहायता राशि देने की का निर्णय लिया गया है? तो 5,80,000 सहायता राशि देने का निर्णय लिया हुआ है। और जो सरदार सरोवर बांध के अंतर्गत जो नर्मदा घाटी विकास मंत्रालय आता है उसके जो मंत्री हैं वो सुरेंद्र सिंह बघेल हैं। चौवालीसवां प्रश्न है कि म-, अ, मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री सुषेण संजीवनी योजना मध्य प्रदेश के कितने अनुसूचित विक-, अनुसूचित विकास खंडों में शुरू किया गया है जाएगा? तो ये 89 अनुसूचित विकास खंडों में स्टार्ट किया जाएगा, जो कि 20 जिलों के अंतर्गत आएगा। और जो स्वास्थ्य मंत्री हैं वो तुलसीराम सिलावट हैं। पैंतालीसवां प्रश्न है यहाँ पर कि मध्य प्रदेश में निवेश को बढ़ावा देने के लिए मैग्निफिसेंट एमपी कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया गया? तो इस कार्यक्रम का आयोजन इंदौर में किया गया। छियालीसवां प्रश्न, मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत कितने आवासीय इकाइयों के निर्माण की योजना स्वीकृत की गई है? तो 1,15,892 मकान बनाए जाएंगे। सैंतालीसवां प्रश्न यहाँ पर कि मध्य प्रदेश ने कितने शहरों को विश्व स्तरीय व्यवस्था न्यूयॉर्क लंदन के तर्ज पर विकसित करने का plan GIS based master plan तैयार किया है? तो इसमें 34 शहरों को शामिल किया गया है। और जो नगरीय विकास मंत्री हैं वो जयवर्धन सिंह हैं, जो कि दिग्विजय सिंह के बेटे हैं। अड़तालीसवां प्रश्न यहाँ पर कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा विश्व धरोहर सप्ताह का आयोजन कब किया जाएगा? तो ये 20 से लेकर के 26 नवंबर के बीच में आयोजित किया गया था। लगभग 6 दिवसीय कार्यक्रम था ये, एक हफ्ते का पूरा 7 दिवसीय। उनचासवां प्रश्न है कि मध्य प्रदेश शासन के द्वारा मध्य प्रदेश शासन के राज्य शिखर सम्मानों का अलंकरण 18 नवंबर को आयोजित किया गया। इसमें सांस्कृतिक व साहित्य जगत की कितनी विभूषित विभूतियों को सम्मानित किया गया? तो इसमें सम्मानित होने वाली विभूतियां टोटल 27 रहीं। पचासवां प्रश्न यहाँ पर कि मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश के 64वें स्थापना दिवस पर आयोजित कार्यक्रम का नाम क्या था? तो मध्य प्रदेश उत्सव, जो 64वां स्थापना दिवस था मध्य प्रदेश का, उसमें का नाम रखा गया था मध्य प्रदेश उत्सव। इक्यावनवां प्रश्न यहाँ पर कि विदिशा में नवनिर्मित जिला अस्पताल का उद्घाटन मुख्यमंत्री kamal nath के द्वारा किया गया, इसका नाम क्या रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया स्वर्गीय माधवराव सिंधिया हॉस्पिटल, जो कि पहले इसका नाम रखा गया था अटल बिहारी वाजपेयी हॉस्पिटल। तो सरकार बदली है तो स्कीम का नाम भी बदल गया, कॉलेज का नाम भी बदल गया। ये सबकी अपनी अपनी नीतियाँ होती हैं। तो दोस्तों इसके माध्यम से मैंने यहाँ पर आप लोगों को नवंबर तक के पूरे करंट अफेयर कवर कर दिए हैं नवंबर महीने में, और इसके बाद अक्टूबर जो दिसंबर महीने का रहेगा वो भी मैं आपको कवर करूँगा।
वो जब महीना कंप्लीट होने लगेगा तब। तो दोस्तों इसके साथ साथ अभी बजट का जो सेशन है वो भी मैं आपको बाकायदा कोशिश करूँगा लाने की, और इकोनॉमिक सर्वे जो आया था मध्य प्रदेश का वो भी मैं कोशिश करूँगा उसके लेक्चर्स लाने की, और इसके बाद जो सेंसस है 2011 उससे भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं तो वो भी मैं कोशिश करूँगा लाने की। तो आई होप, मुझे उम्मीद है कि जो ये मैंने सीरीज़ चलाया था पूरा जनवरी से लेकर के दिसंबर तक का, नवंबर कंप्लीट कर चुका हूँ, यह आपको अच्छे से समझ में आया होगा, आपने बार बार सुना होगा, और नहीं सुना है तो बार बार सुनिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। और आप लोगों के लिए एक मैसेज है जिसे आपको विशेष रूप से आपके फ़ायदे के लिए है, वो मैसेज आपको सुनना है। दोस्तों मैं अनअकैडमी पर पढ़ाता भी हूँ। अनअकैडमी पर मेरे कोर्सेज अवेलेबल हैं जो कि डिज़ाइन किए गए हैं मेरे द्वारा। 29 कोर्सेज डिज़ाइन किए गए हैं, 300 से ज़्यादा वीडियोस अवेलेबल है, आपने जाकर के देख सकते हैं। इसके साथ यदि आप अनअकैडमी कोई भी प्लस कोर्सेज परचेस करना चाहते हैं तो आप मेरा कोड यूज़ करिए I M monkey twenty eight. आप यहाँ पर टेन प्रतिशत का डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं ऑन एवरी प्लस कोर्सेज। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरे कोर्सेज डिज़ाइन किए गए हैं, ये सारे कोर्सेज करंट अफेयर के हैं, स्पोर्ट्स के हैं, हिस्ट्री के वन लाइनर एमसीक्यू हैं, अवार्ड से संबंधित हैं, गवर्नमेंट स्कीम्स हैं, पॉलिटिकल के जो भी यहाँ पर इशू होते हैं वो है, इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, इंटरनेशनल बाउंड्रीज़ हैं। फिर इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे डिफेंस साइंस टेक्नोलॉजी वो हैं, जितने भी यहाँ पर इंडाइसेस रिपोर्ट आती है उन सब की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई। ये सारे कोर्सेज डिज़ाइन किए हुए मेरे द्वारा। ये देखिए आप यहाँ पर, तो ये सभी कोर्सेज हैं जो कि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे इसे MPPSC की प्रिपरेशन के लिए। आपको बहुत ज़्यादा आइडेंटिफाइड वेरीफाइड तरीके से ये डिज़ाइन किए हुए कोर्सेज है, क्योंकि अनअकैडमी पर कोई भी ऐसे कॉपी किया हुआ कंटेंट नहीं डाला जाता है। ओके, तो आप इन्हें जाकर के देखिए, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। मैं इनकी लिंक्स जो है कोर्सेज की मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, आप लोग वहाँ पर जाकर के एक्सेस कर सकते हैं। और इसके साथ ही जो मेरे फेसबुक के पेजेस हैं जहाँ पर मैं करंट अफेयर डालता हूँ, अनअकैडमी के जो लिंक्स हैं कोर्सेज के वो, और इसके बाद टेलीग्राम पे जहाँ पर मैं पीडीएफ डालता हूँ, और व्हाट्सएप के जो ग्रुप्स हैं उनकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, और मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, वहाँ पर जाकर के भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके साथ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट ये है कि जो हमारा चैनल है WisdomHub Study, आप इसे सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, और जो भी आपके डाउट्स होते हैं वो हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। हम कोशिश करेंगे कि वो सारे सवालों के जवाब आपको हम चौबीस घंटों में दे सकें। और इस प्रकार के अन्य जो वीडियोस हैं वो आपको इस, इसी चैनल पर मिल जाया करेंगे, तो आप बेल आइकन बटन दबा दीजिएगा ताकि आपके सामने जब भी हम अपलोड करें वीडियोज़ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए और आप उसे देख लें। So thank you so much watching this video, have a good day. जय हिंद, जय भारत।